दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोगों का लगातार कमेंट आ रहा है कि आयुष्मान कार्ड को हम कैसे सुधार कर सकते हैं, इसके बारे में एक डिटेल video बनाएंगे। इस video में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा कि आयुष्मान कार्ड में आप अपने डिटेल को कैसे करेक्शन कर सकते हैं। ये करेक्शन आप खुद से कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे। अंत तक जुड़े रहिएगा, पूरी जानकारी आपको समझ में आ पाएगी। Video अगर आपको पसंद आए तो इसे एक लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए चैनल को जरूर Subscribe करेंगे ताकि इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहेगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं, पूरी डिटेल जानकारी आपको बताते हैं कि किस प्रकार आपकी करेक्शन होने वाली है।
आयुष्मान कार्ड में कुछ भी अपडेट करने के लिए आपको इनके Website पर आना होगा। इस Website पर आने के लिए हमने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, या आप डायरेक्ट गूगल ओपन करेंगे, गूगल में टाइप करेंगे Online update STM, आपके सामने ये फर्स्ट Website आएगा, इसे ओपन करना है। यहीं पर मिलेगा राशन कार्ड से आयुष्मान कार्ड ऐसे बनाए, जिस वाले लिंक पर क्लिक करना है। तमाम जानकारी आपको यहाँ पर बताई गई है। नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पर देखेंगे आपको ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलता है, जिस लिंक पर क्लिक करेंगे इस Website पर आपको रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक बेनिफिशरी का है, एक ऑपरेटर का है। लेकिन जो करेक्शन की प्रक्रिया है आपको बेनिफिशरी वाले ऑप्शन से नहीं मिलेगा। इसके लिए आपके सीएससी का जो ऑपरेटर आईडी है वो होना ज़रूरी है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। जब आप ऑपरेटर वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑपरेटर का जो भी मोबाइल नंबर होगा वो डालना होगा। उसके बाद वेरीफाई वाले विकल्प पर क्लिक करना है, कैप्चा कोड को डालना है। एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, जिस वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको आ, सारी डैशबोर्ड खुलकर आ जाती है। इसमें आप कैसे करेक्शन होगा उसके बारे में समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर आपका स्कीम PMJAY ही रहेगा, स्टेट आपको अपना बताना है, सब स्कीम PMJAY ही रहेगा। आपकी जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा आप यहाँ से डिस्ट्रिक्ट बताएंगे। अब सर्च बाय में आपको कई सारे ऑप्शन मिलता है, किस माध्यम से आप सर्च करना चाहते हैं, आधार नंबर से चाहते हैं या नाम से चाहते हैं या आप, आप चाहते हैं ग्रामीण शहरी क्षेत्र के माध्यम से चेक करना, तो जो भी माध्यम आप चाहे उससे आप चयन कर सकते हैं। जैसे हमने आधार नंबर डाला तो यहाँ पर आधार नंबर आपको डालना है जिनका भी करेक्शन आप करना चाहते हैं। उसके बाद सर्च वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे जो आधार नंबर आपने डाला है, इनके जो परिवार के जितने भी लोग होंगे जिनका भी Ayushman card बना होगा या नहीं बना होगा, तो उन सबका यहाँ पर आपको डिटेल देखने को मिलता है। जिसका बन चुका होगा कार्ड में देखेंगे अप्रूव्ड मिलेगा और यहीं पर डाउनलोड का ऑप्शन भी आपको एक्शन के नीचे मिल जाता है। अब करेक्शन करने के लिए आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर ही आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कई सारे ऑप्शन आपके सामने खुलकर आ जाता है। अब इसमें करेक्शन कैसे होगा, तो मान लीजिए जिनका भी करेक्शन करना चाहते हैं, कई सारे लोगों का अगर कार्ड बना होगा तो आपको करेक्शन करने के लिए उसका आपको यहाँ पर नाम मिलता है, उसके सामने चयन करना है।
उसके बाद ऊपर में एक ऑप्शन मिलता है रीडो ई के वाई सी, आप इस वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको के वाई सी करने के लिए बोला जाता है, जिनका भी आप चाहते हैं करेक्शन करना, तो के वाई सी कैसे करना चाहते हैं, आधार ओ टी पी के थ्रू या फिंगर के थ्रू या आईरिज के थ्रू, जिस भी माध्यम से करना चाहते हैं आप उस माध्यम को यहाँ पर चुनेंगे। जैसे हमने आधार ओटीपी चुना है तो आधार ओटीपी को चुनने के बाद एक ऑप्शन वेरीफाई का मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे, कंसेंट देना है, अलाउ वाले विकल्प पर क्लिक करना है। थोड़ा सा आपको वेट करना है, ओटीपी प्राप्त होगा एक इनके आधार वाला नंबर पर और एक इन ऑपरेटर का जो मोबाइल नंबर है उस पर। वही अगर फिंगर चुनते हैं तो उनका फिंगर लगवाना है और ऑपरेटर के नंबर पर ओटीपी जाएगा, उससे फिल करना है। इस प्रकार लोडिंग लेगा, थोड़ा सा आपको वेट करना है। इस प्रकार कुछ डिटेल जैसे एडिशनल इन्फॉर्मेशन पूछी जाती है, जिसमें सबसे पहले उनका एक लाइव फोटो कैप्चर करना होगा। यहाँ से आप कैप्चर वाले विकल्प पर क्लिक कर कर कैप्चर कर सकते हैं। अब यहाँ पर अपडेट क्या-क्या कर सकते हैं, जैसे आप चाहते हैं उनका मोबाइल नंबर देना, अगर उन्होंने बनाते समय मोबाइल नंबर नहीं दिया था तो यहाँ पर यस कर कर उनका मोबाइल नंबर डालकर वेरीफाई कर कर ओ टी पी डालकर मोबाइल नंबर दे सकते हैं। उनका डेट ऑफ बर्थ के साल में अगर गलत है तो उससे आप यहाँ से आप सुधार कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर उनका रिलेशन गलत हो चुका है, जिनके नाम से राशन कार्ड बना है और इनका कुछ और रिलेशन अगर चयन हो चुका है तो उससे आप सुधार कर सकते हैं, अपना पिन कोड सुधार कर सकते हैं, अपना डिस्ट्रिक्ट सुधार कर सकते हैं, ग्रामीण क्षेत्र से है या शहरी क्षेत्र से है उसमें गलत है उससे सुधार कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपना सब डिस्ट्रिक्ट को यहाँ से सुधार कर सकते हैं और अपना विलेज का नाम अगर गलत हो चुका है तो उससे आप सुधार कर सकते हैं। ये डिटेल ही अभी आपको सुधार करने का ऑप्शन दिया जा रहा है। इससे सुधार करने के बाद एक ऑप्शन आपको सबमिट का मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे आपका डिटेल तुरंत के तुरंत सुधार हो जाता है। अब काफ़ी सारे लोगों का दिक्कत क्या है कि उनका नाम गलत हो चुका है, उनका पिताजी का नाम गलत हो चुका है या अन्य जो डिटेल है वो गलत हो चुका है, तो वो कैसे सुधार होगा। तो देखिए अभी जो राशन कार्ड से आयुष्मान कार्ड बनाने की प्रक्रिया शुरू की गई तो लगभग लोगों का क्या है कि राशन कार्ड में नाम का स्पेलिंग गलत है या तो टाइटल गलत है या उनके अभिभावक का नाम का स्पेलिंग गलत है, तो इस प्रकार की डिटेल लगभग लोगों का गलत है, वो सुधार करना चाहते हैं। तो अभी आप सुधार इस प्रोसेस से नहीं कर पाएंगे। बाकी जो डिटेल हमने बताई ये सब डिटेल गलत है तो इसको आप सुधार करा सकते हैं। लेकिन बहुत जल्द जब आप राशन कार्ड से ये बनाने की प्रक्रिया जब खत्म हो जाएगी तो फिर आपको सुधार करने का मौका मिलेगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपकी डिटेल जो है, जैसे मान लीजिए जो गलत डिटेल है तो यहाँ पर सोर्स डिटेल में आपको देखने को मिलेगा और बाकी जो ई के वाई सी आप करेंगे आधार के थ्रू तो आधार से आपकी पूरी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी और गलत डिटेल इस साइड आपको देखने को मिलेगा। तो ये ऑप्शन भी आपको बहुत जल्द आएगा, जिसमें आप अपना नाम को सुधार कर सकते हैं, माता जी का नाम, पिताजी का नाम, अपना gender, pin code, mobile number, date of birth, address, ये सब भी आपके सुधार प्रक्रिया बहुत जल्द लाइव होगी। बाकी इसमें सभी बहुत सारी प्रक्रिया लाइव हो चुकी है, जैसे आपने देखा पिन कोड, जैसे आपकी एड्रेस हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, आपकी यहाँ पर जेंडर हो गया, ये सब सुधार कर सकते हैं। बाकी ये प्रक्रिया जैसे ही पूर्ण रूप से लाइव हो जाएगी, जैसे नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम अगर सुधार करना है तो उस पर video बना देंगे। आप नीचे कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर बता दीजिएगा कि सर मेरा ये डिटेल गलत है, आपका कौन सा डिटेल गलत है वो बताइएगा, ताकि हमें पता चले कि आपका कौन सा डिटेल गलत है, उस पर हमें अब एक video लाना चाहिए ताकि वो आप जल्द से जल्द सुधार कर पाए। बाकी हमने कई सारे video आपके आयुष्मान कार्ड के रिलेटेड बनाया है, जैसे आयुष्मान कार्ड मोबाइल से कैसे बना सकते हैं, इसका लिस्ट में नाम कैसे देख सकते हैं, ये पीवीसी कार्ड आपको कैसे मिलेगा उसके बारे में बताया है। बहुत सारे video Ayushman card पे है, जाकर आप देखिए और इसका बेनिफिट आप उठा लीजिए।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी बताया कि किस प्रकार आपके आयुष्मान कार्ड में ये करेक्शन की प्रक्रिया होने वाली है। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपको मिली होगी। कहीं भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।